दिये विध्यार्तियों, आज हम अल्गी में थैलस और्गनाइजेशन के बारे में पढ़ेंगे शेवालों की वेजिटेटिव स्टेक्चर में आनेक विभिनताएं पाए जाती हैं ये यूनिसेलुलर, कॉलोनियल, फिलामेंटस, अत्वा, पैरंकाइमेंटस रूप में पाए जाते हैं शेवाल का थैलस, साधारंत, माइक्रोइसकोपिक से लेकर अत्यदिक विशाल तथा जटिल सरजना प्रदर्शित करते हैं और्गनाजिशन के बेसिस पर थैलस दो प्रकार के होते हैं नमबर वन, यूनिसेलुलर, एंड सेकेंड, मल्टिसेलुलर थैलस यूनिसेलुलर थैलस, फियोफाइसी क्लास के अतिरिक अन्य सभी क्लासेज में एक कुश्किय थैलस पाए जाते हैं चुकि इन में जीवन चक्र की सभी क्रियाएं एक ही सैल में संपन होती हैं इसलिए इन्हें एसेलुलर भी कहते हैं एक कोशी के सेवाल कई प्रकार्टे हो सकते हैं फोर एक्जामपल, फ्लेजिलेटिट ये फ्लेजिला युक्त गतिशिल्स सेवाल होते हैं जो की युगलीनोफाइसी, क्लोरोफाइसी, क्राइसोफाइसी, जैन्थोफाइसी, क्रिप्टोफाइसी आदी अनेक वर्गों में पाये जाते हैं ये फ्लेजिलाओं की संख्या तथा पुजिशन में विभिनता दर्शाते हैं फॉर एक्जाम्पल, क्लेमाइडोमोनास में दो तथा युगलीना में एक फ्लेजिला पाये जाती हैं इसी तरह, हिट्रोक्लोरिस में टू फ्लेजिला अन इक्वल साइस की होती हैं वर ट्राइडियोपिस में टू फ्लेजिला पाये जाती हैं जो की एक्रोनिमेटिक और पैंटोनिमेटिक टाइप की होती हैं Peridian में भी दो phlezylla पाई जाती है, it arises from the transverse furrow and encyclates the cell. And second, arises from the longitudinal furrow and facess backward. Trichlorisius में 3 phlezylla. quartieria में 4 phlezylla. क्लोरेस्टर्स में 5 फ्लेजिला और पोसिलो मोनास में 6 फ्लेजिला पाई जाती है अमिबॉइट और राइजोपोईडिल इनमें सैल बॉल का अभाव होता है साइटो प्लाज्मिक प्रोजेक्शन्स जो की स्यूडो पोडिया कहलाते है उनके कारण इनकी आकरती निश्चित नहीं होती है पर एक्जामपल क्राइज समीबा, राइजो क्लोरिस, राइजो क्राइसिस, एक्सेक्टरा जैसा कि आप डाइग्राप में देख सकते हैं नॉन फ्लेजिलेटिड ये गोलाकर या अन्य आकरती के अकशाबिकिये शैवाल होते हैं जिने कोकोईट कहा जाता है या फिर प्रोटो कोकोईट भी कहा जाता है फर एक्जामपल क्लोरिला, सिने कोकस, क्रू कोकस तथा डाइटम्स डाइटम्स कुशिका दो थीका से बनी होती हैं तथा दोनों ही थीका एक मेखला पट्टी यानि की गर्डल बैंट के द्वारा जोड़ी हुई रहती हैं इस्पाइरल फार्म, सरपिल आकार, एल्गिस, ये एक कोशिकी ये शेवाल सरपिल आकार के अत्वा कुनलित आकरती के होते हैं फर एक्जामपल, इस्पाइरो लाइना, जैसा कि आप डाइग्राम में भी देख सकते हैं Multicellular Thales, बहु कोशिके शेवालों में मुखे तर 6 प्रकार के थैलस पाए जाते हैं Number 1, Aggregation, Number 2, Synobium, Number 3, Filamentus, Number 4, Siphonus, Number 5, Parenchymatus, and Number 6, Equisitoid ये सभी थैलस, Elgis के Multicellular Thales खहलाते हैं Multicellular Alga, Synobium, इस प्रकार की कॉलोनी निश्चित आकार और साइस की होती हैं इन में निश्चित संख्या में कोशिकाएं पाई जाती हैं थथा एक विशिष्ट क्रम में अरेंज रहती हैं इनने कोशिकाओं की संख्या यंग स्टेज में ही निर्धारित हो जाती हैं और उसके बाद केवल इनके आकार में ही व्रदी होती हैं इन्हें Synobium भी कहते हैं यह दो प्रकार की होती हैं नमबर वन फ्लेजिलेटिट या मोटाइल और नमबर टू नोन फ्लेजिलेटिट और नोन मोटाइल फ्लेजिलेटिड इनकी कोशिकायों में कशाभी का पाई जाती हैं जो आपस में Plasmodesmeta के द्वारा चुड़ी रहती हैं Plasmodesmeta एक तरह के Cytoplasmic Connection होते हैं यह सामनेत आकार में गोलाकार होती हैं फर एक्जामपल, Pandorina, Eudorina and Wallbox Non-Flagellated और Non-Motile इनमें कोशिकायों Non-Flagellated होती हैं और इनकी आकरती, गोल, प्लेट शरदश्य, यानि की प्लेट लाइक अत्वा, जाल के समान होती हैं फर एक्जामपल, Pediestrum, Sanedasmus and Hydrodiction जैसा कि आप डाइग्राम में देख सकते हैं यहां पर Hydrodiction का डाइग्राम दिखाया गया है इस डाइग्राम में आप Pediestrum और Sanedastrum की Non-Flagellated Cells देख सकते हैं The colony of Pediestrum is disc-shaped and is made up of closely arranged cells in Sanedasmus the colony consists of four to eight variously shaped cells which are parallelly arranged one above the others as a sack of coins इनमें कोशिकाएं आपस में समूहन करके अनीमित ताकार की colonies बनाती हैं इनकी विशेष्टा यह है कि कोशिकाएं दिवाइड होती रहती हैं जिससे कि कोशिकाओं की संख्या में भी व्रदी होती रहती हैं इस प्रकार की कोशिकाओं की संख्या कोशिकाओं का आकार अनिश्चित होता है समूहन या कोशिकाओं की कोशिकाओं की संख्या कोशिकाओं की संख्या कोशिकाओं का आकार अनिश्चित होता है अचल कोशिकाएं मुसिलेजिनस मेट्रिक्स में अनीमित रूप से एंबेडिड रहती हैं या धसी हुई रहती हैं इन में ना तो आकार और ना ही कोशिका की संख्या निश्चित होती हैं रत्यकोशिका फिजियोलोजिकली पॉइंट आफ व्यू से एक दूसरे से स्वतंत्र होती हैं फर एक्जामपल टेट्राइस्पोरा, पामिला, एफेनोथीका, एक्सेक्टरा पाल्मिला इस्टेज कुछ एल्गीज में पाल्मिला इस्टेज अस्थाई रूप से पाई जाती हैं फर एक्जामपल, क्लेमाइडो मोनास वट इस पामिला इस्टेज? The division of the protoplast of a cell ultimately forms amorphous colony with indefinite number of spores and it is called as पामिला इस्टेज examination के point of view से पामिला इस्टेज is a very important and next dendroid form इसमें कोशिकाएं एक दूसरे से मुसिलेस के द्वारा इस प्रकार जूड़ी रहती हैं कि उनका स्वरूप शुक्ष्म रक्स के समान दिखाई देता है या माइक्रो प्लांट के समान दिखाई देता है dendroid colony का भी आकार वह साइज अनिश्चित होता है for example chrysodendron pacinoclidus तथा chemis iPhone etc next rhizopodial form इसमें colony की प्रत्य कोशिका आपस में protoplasmic projections के द्वारा यानि की rhizopoidia के द्वारा जुड़ी भी रहती है for example chrysodendron rhizocrisis etc अब हम next class में filamentous form के बारे में study करेंगे प्राम आप इस